यहाँ पर आप समझिएगा यूक्लिड का विभाजन प्रमेय प्रमेयिका, ठीक है। देखिए यूक्लिड का विभाजन प्रमेयिका क्या कहता है, ध्यान समझिएगा। इसके अनुसार दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्याएं, अद्वितीय का मतलब यही होता है ना, अद्वितीय का मतलब केवल एक संख्या, ठीक है। यहाँ पर यह समझिएगा अद्वितीय का मतलब केवल एक और पूर्ण संख्या का मतलब कि जो संख्या जीरो से शुरू होती है, जीरो से शुरू होती है, जीरो एक दो तीन चार पाँच छह, उस संख्या को पूर्ण संख्या बोलते हैं। और क्यू और आर, क्यू और आर प्राप्त हो, होती है कि देखिए जब ए और बी मतलब दो संख्या दिया रहेगा तो जब उसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या प्राप्त होगा, क्यू और आर प्राप्त होगा। जैसे मान के चलिए बी में हम ए से भाग कर रहे हैं, मतलब मान के चलिए हम ए में बी से भाग करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, मतलब भागफल मिलेगा और शेषफल मिलेगा। तो भागफल को क्या बोलेंगे, भागफल को आप क्यू बोलेंगे और शेषफल को आर बोलेंगे, ठीक है। और एक ही मतलब एक ही ना मिलेगा, नहीं तो एक भागफल मिलेगा, नहीं तो एक शेषफल, तो उसी को अद्वितीय बोलते हैं, ठीक है। और वहां से एक फॉर्मूला तैयार होता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ठीक है। और इसका मतलब क्या होता है ये भी समझ लीजिए। जीरो है ना, तो बोल रहा है कि आर बीच में, देखिए आर बीच में है ना, तो इस जो आर है ये आर मतलब क्या, रिमाइंडर, रिमाइंडर मतलब शेषफल, ठीक है। आर का जो मान होगा वो जीरो से क्या होगा, जीरो से बराबर हो, हो सकता है, जीरो के बराबर हो सकता है और जीरो से बड़ा होगा, जीरो से बड़ा होगा, लेकिन बी यानी कहने का मतलब बी से छोटा होगा, आर का मान क्या होगा, बी से छोटा होगा, ठीक है। यही आपको पूरा कहने का मतलब है, ठीक है। और यहाँ पर लिखे, यहाँ हम ए को भाज्य बोलेंगे, ए को क्या बोलेंगे, इस ए को हम बोलेंगे भाज्य, और भाज्य को इंग्लिश में बोलते हैं डिविडेंड, ठीक है। और यहाँ पर इस बी को बोलेंगे, देखिए बी को भाजक बोलेंगे और भाजक को बोलते हैं डिवाइजर, डिवाइजर, ठीक है। उसके बाद देखिए क्यू यहाँ पर है, क्यू को बोलते हैं क्या, भागफल। यहाँ पर जो क्यू है ना उसको बोलते हैं क्यू को भागफल बोलते हैं, और भागफल यानी कि क्वाटियन, ठीक है। तथा आर को शेषफल रिमाइंडर कहते हैं, ठीक है। इस आर को क्या बोलते हैं, शेषफल यानी कि आर को रिमाइंडर कहते हैं, ठीक है। और यहाँ से एक फॉर्मूला तैयार हो रहा है, अतः क्या है ए, आपको ए यहाँ पर देखिए भाज्य है तो भाज्य है बराबर भाजक क्या है बी है तो भाजक हुआ, मल्टीप्लाई यहाँ पर साइन नहीं दिख रहा है तो समझिए कि मल्टीप्लाई, ठीक है। मल्टीप्लाई भागफल का क्या है क्यू है, तो यहाँ पर क्यू भागफल हुआ प्लस शेषफल, यानी फॉर्मूला आपका तैयार हुआ भाज्य बराबर भाजक मल्टीप्लाई भागफल, भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए, और फार्मूला का प्लेलिस्ट बना हुआ है, ठीक है, वहां पर गोला शंकु और गोला सब कुछ है, एक बार जाकर एक बार जरूर देख लीजिए।